31 दिसंबर राशि मेष ओवरव्यू।
आपकी संप्रेषण कला और दृढ़ निश्चय आज आपको कई समस्याओं को हल करने में मदद करेंगे। जब आपको सफलता मिलेगी तो आप जान पाएँगे कि इन तत्वों का आपके जीवन में कितना महत्व है। आखिर आपको वो मिल ही जाएगा जो आपको चाहिए।
31 दिसंबर राशि मेष रोमांस।
आज आपको एक ऐसे व्यक्ति के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा जिससे आप आगे चलकर प्रेम संबंध बना सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में रोमांस आने के लक्षण हैं, इसलिए इस समय को व्यर्थ ना गवाएँ।
31 दिसंबर राशि मेष करियर।
आज के दिन आप थोड़े से अवसाद में आ सकते हैं, यदि आप किसी नौकरी की तलाश में हैं। आप लंबे समय से नौकरी की तलाश में हैं और अब अपना आवेदन कंपनियों में डालते हुए परेशान हो चुके हैं। आपके प्रयास व्यर्थ नहीं जाएँगे। सकारात्मक सोच रखें और सब कुछ आसान हो जाएगा।
31 दिसंबर राशि मेष फाइनेंस।
यदि आपके पास व्यवसायिक संपत्ति है और आप उसे बेचना चाहते हैं या बेचने का मन बना चुके हैं तो आज का दिन लोगों से संपर्क करने का उचित समय है, जो वास्तविक रूप से आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ कर सकता है। आप अपनी आँखें खुली रखें एवं अपनी व्यावसायिक गतिविधियाँ जारी रखें। आप कभी भी नहीं जान पाएँगे कि संभावनाएँ किस दिशा से आ रही हैं।
31 दिसंबर राशि मेष हेल्थ।
आज आप अपने शारीरिक स्वास्थ्य पर न ध्यान लगाकर अपने मानसिक सुधार पर ध्यान देंगे। आज आप परेशान रहेंगे और आत्मविश्वास भी कम रहेगा। अगर आप किसी परेशानी से जूझ रहे हैं तो उसे खत्म करने का समय आ गया है। आपका मूड गंभीर तो नहीं रहेगा, मगर इससे दूसरे प्रभावित होंगे। इसलिए आप आज कुछ समय निकालकर इसका कारण जानने की कोशिश करें।
31 दिसंबर राशि वृष ओवरव्यू।
आज आप अपने रुके हुए कामों को पूरा करने की कोशिश करेंगे। आज आप अच्छे परिणाम देने वाले उपायों पर ही ध्यान देंगे। आज आप पूरे ज़ोर शोर से अपना काम शुरू कर देंगे। अपनी इस ऊर्जा का प्रयोग लंबे समय से अधूरे पड़े कामों को पूरा करने में लगाएँ।
31 दिसंबर राशि वृष रोमांस।
आज आप अपने सपनों के पार्टनर से मिलेंगे। बातचीत के वक्त शर्माना आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है और सुनहरा मौका हाथ से फिसल सकता है। खुशी पाने के लिए अपने जज्बातों का खुलकर इजहार करें।
31 दिसंबर राशि वृष करियर।
आज के दिन नौकरी की तलाश में अपने गुस्से को बेकाबू न होने दें। आपके लिए सही पद का प्रस्ताव आने में समय लग सकता है। धैर्य रखना आवश्यक है। हो सकता है कि आप में से कुछ को सही खोज के सही परिणाम भी मिल सकें। याद रखें कि आपको एक सही पद की आवश्यकता है जो भविष्य में आपको लाभ दे सके।
31 दिसंबर राशि वृष फाइनेंस।
आज आपको खर्चे के मामले में अपने ऊपर नियंत्रण रखना होगा। सिर्फ़ ज़रूरी बिलों का ही भुगतान करें। किसी भी सुविधाजनक उपकरण के खरीद के विषय में ना सोचें, जिसे आप लंबे समय से खरीदना चाह रहे हैं। ऐसा करने से आने वाले समय में आपको वित्तीय संकट का सामना करना पड़ सकता है।
31 दिसंबर राशि वृष हेल्थ।
आज आपकी नई चीज़ों का आविष्कार करने में दिलचस्पी बढ़ेगी। आज आप कुछ ऐसा बनाएँगे जो आपने पहले कभी ना बनाया हो। आज आप बड़े चाव से खाना खाएँगे। आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी से हटकर कुछ अलग बनाएँगे जिसे आप बेहद पसंद करते हैं।
31 दिसंबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आपके सरकार से संबंधित अटके हुए काम बन जाएँगे। उन संस्थानों से आपके काम को प्राथमिकता मिलेगी जहाँ अब तक आपके काम पर ध्यान नहीं दिया जाता था। इस अच्छे समय का लाभ उठाते हुए आप अपना सारा काम समय पर पूरा कर लें।
31 दिसंबर राशि मिथुन रोमांस।
किसी सामाजिक समारोह में आज आपको अपनी पसंद का पार्टनर मिलेगा। उसका साथ आपको अपार खुशी देगा। वो आपकी ज़िंदगी में हर पल सुख दुख में आपका साथ देगा। इसीलिए इस रिश्ते को बढ़ाने के समय और मन लगाएँ, परिणाम अच्छा हो सकता है।
31 दिसंबर राशि मिथुन करियर।
यदि आपने सिविल सेवा की परीक्षा दी है, तब आज का दिन कुछ अच्छी खबर आपके लिए ला सकता है। आप धैर्य और उत्तेजना के साथ इस दिन की प्रतीक्षा कर रहे थे। आपका दिन शुभ हो।
31 दिसंबर राशि मिथुन फाइनेंस।
आज के दिन आपको नवीन व सकारात्मक वित्तीय विकास के संकेत मिलेंगे। ये किसी प्रकार की पदोन्नति या वेतन वृद्धि हो सकती है। यदि आप अपना व्यवसाय भी चलाते हैं, तब आज आय के नवीन स्रोत मिलने की उम्मीद है। इन वित्तीय संभावनाओं का लाभ उठाइए और अपने भविष्य के वित्तीय लक्ष्यों को पूरा कीजिए।
31 दिसंबर राशि मिथुन हेल्थ।
मधुमेह और ब्लड प्रेशर मरीजों को ज़्यादा सावधान रहना होगा। ध्यान रहे, आप वही भोजन लें जो आपको बताया गया है। फैट्स, नमकीन और चटपटे खाने से दूर रहें। अपनी सेहत से लापरवाही ना करें। व्यायाम करें, इससे आप अच्छा महसूस करेंगे।
31 दिसंबर राशि कर्क ओवरव्यू।
बहुत लंबी प्रतीक्षा के बाद कानूनी लड़ाई का फैसला आपके हक में रहेगा। अब आप चैन की सांस ले सकते हैं। आपके वकील की सलाह अब काम आएगी। परिस्थिति को ध्यान से समझें और ज़रूरी कदम उठाएँ। इस कानूनी मुद्दे को अब पूरी तरह से खत्म कर दें।
31 दिसंबर राशि कर्क रोमांस।
आज का दिन आप अपने साथी के साथ बिताए पलों की याद में खोकर ही बिता सकते हैं। ऐसे में आपको अपने साथी की चाहत महसूस होगी, जिसकी वजह से आपका ध्यान काम में नहीं लग सकेगा।
31 दिसंबर राशि कर्क करियर।
यदि आप अपना व्यवसाय चलाते हैं, तब आपको अपने पुराने कर्मचारियों के प्रति आभारी होना चाहिए। हो सकता है कि नवीन कर्मचारियों की गलती के कारण जो नुकसान आप उठा रहे थे, उसे पुराने कर्मचारियों द्वारा सही कर दिया गया हो। आपको समय निकालकर उन्हें धन्यवाद देना चाहिए।
31 दिसंबर राशि कर्क फाइनेंस।
बहुत दिनों से आप कुछ दान धर्म की सोच रहे थे, वह समय आ गया है। आज दान कीजिए। आप दान करने योग्य हैं। आपके इस नेक काम की बड़ी प्रशंसा होगी। इस नेक काम का पुण्य आपको भविष्य में आश्चर्यजनक ढंग से मिलेगा।
31 दिसंबर राशि कर्क हेल्थ।
अगर आपका वज़न बढ़ रहा है तो उसे कम करने का समय आ गया है। यह एक रात में नहीं होगा, परंतु कुछ समय में इसका फल मिलेगा। आपको अपनी व्यस्त दिनचर्या में से समय निकालकर व्यायाम करना होगा।
31 दिसंबर राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप आराम फरमाएँ व अपने आसपास के लोगों के साथ मज़ा करें। इन रिश्तों से भविष्य में आपको बहुत लाभ होगा। आपने अपने घर वालों के साथ भी एक गहरे रिश्ते की नींव रख दी है। अपने परिवार व रिश्तेदारों के साथ अपने संबंधों को ऐसे ही बनाए रखने की कोशिश करें।
31 दिसंबर राशि सिंह रोमांस।
आज आप दिन भर हाल में मिले दोस्त के बारे में सोचते रहेंगे। ये क्षणिक आकर्षण के अलावा कुछ नहीं, इसलिए अपनी भावनाओं पर लगाम लगाएँ और आगे बढ़ने की कोशिश न करें। आज का दिन आपको जबरन ज़्यादा सोचने पर मजबूर करेगा।
31 दिसंबर राशि सिंह करियर।
आज आप किसी गैर सरकारी संगठन में काम करने का मन बना सकते हैं। रोज़ाना ऐसा अवसर आपको नहीं मिलेगा। आपका काम करने का तरीका अनेक लोगों को प्रभावित करेगा और आपकी हृदयशीलता और चरित्र की तारीफें होंगी। बधाई हो।
31 दिसंबर राशि सिंह फाइनेंस।
चैरिटेबल संस्थाओं को आज खूब दान मिलने की उम्मीद है। इन्हें किसी नए प्रोजेक्ट के लिए ग्रांट या दान मिल सकता है। दूसरी ओर अगर आप समाज सेवा के लिए अपनी जमी जमाई मोटी तनख्वाह वाली नौकरी छोड़ने की सोच रहे थे तो आज ये काम कर डालें।
31 दिसंबर राशि सिंह हेल्थ।
आज वो दिन है जब आपके साथ कोई दुर्घटना घट सकती है, इसलिए रोड पर चलते समय सावधानी बरतें और कोशिश कीजिए कि बचाव के उपाय भी अपने पास रखें। अगर आप यातायात के नियमों का पालन करेंगे तो किसी तरह की दुर्घटना होने से बचा सकते हैं।
31 दिसंबर राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आध्यात्म की ओर आपका रुझान ज़्यादा रहेगा। आप अपनी ज़िंदगी में धर्म के महत्व को जान पाएँगे। आज आप अपने भीतर झांकना चाहेंगे और इसके लिए ये समय बिल्कुल सही है। इस राह पर चलने से आपको सुख शांति मिलेगी।
31 दिसंबर राशि कन्या रोमांस।
आपको चाहिए कि आप अपने साथी के समक्ष अपने प्यार को इस प्रकार व्यक्त करें, जिससे वो आज कुछ नयापन व खास अनुभव कर सके। इस बात का ध्यान रखें कि प्रोत्साहन तारीफ़ पाकर इंसान की कार्यक्षमता बढ़ जाती है। इससे आपको सकारात्मकता की अनुभूति होगी। इसलिए अपने प्यार को बढ़ावा देने के लिए अपने साथी को प्रोत्साहित करें, उसकी तारीफ़ करें।
31 दिसंबर राशि कन्या करियर।
आपके विपक्षी आज आपकी छवि बिगाड़ने की पूरी कोशिश करेंगे, इसलिए अपने व्यवहार को लेकर आज आपको जरा सावधान रहना होगा। आपके विपक्षी आपको नीचा दिखाने की ताक में हैं और शायद वो लोग आज ये कर भी पाएँ। लेकिन आप चिंता ना करें, क्योंकि इस परिस्थिति को भी आप अपनी कूटनीति व समझ से सुलझा लेंगे।
31 दिसंबर राशि कन्या फाइनेंस।
जहाँ तक आर्थिक मामलों की बात है, आपको आज किसी आर्थिक सलाहकार की सलाह की ज़रूरत पड़ेगी। किसी निवेश संबंधी मामले को लेकर आप उलझन में रहेंगे। ऐसे में कोई समझदार आर्थिक सलाहकार ही आपको सही सुझाव दे सकता है। उसे गौर से सुने और उस पर अमल करें।
31 दिसंबर राशि कन्या हेल्थ।
आज आप दर्द से परेशान हो सकते हैं, इसलिए दर्द की गोली लें, उससे आपको आराम मिलेगा। आज आपके सहने की क्षमता कम हो जाएगी, इसलिए वही करें जिससे आपका दर्द कम हो जाए। आज कुछ ऐसा करें जिससे आप परेशानी में ना रहें और खुश रहें।
31 दिसंबर राशि तुला ओवरव्यू।
घर पर बनी अशांति आज आपको चिंता के दो चार पल दे सकती है। अपने गुस्से को काबू में रखने की पूरी कोशिश करें। फिर चाहे घर की अशांति का कारण आप ना भी हों तो भी मानसिक शांति के लिए अपनी भावनाओं पर काबू रखें।
31 दिसंबर राशि तुला रोमांस।
आज आपको अपने पार्टनर के साथ ऐसे हालात का सामना करना पड़ेगा जिसमें अपनी बात पर अड़े रहने की बजाय समझौते का रास्ता अपनाना आपके लिए बेहतर होगा। किसी ऐसे मुद्दे को लेकर आपके बीच विवाद होगा जो आपसे अधिक आपके पार्टनर के लिए अहमियत रखता है। विवाद को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने की कोशिश करें।
31 दिसंबर राशि तुला करियर।
अपनी नेतृत्व क्षमता दिखा पाने के कारण आपके करियर में वृद्धि ही होगी। अगर आप एक साथ बहुत से काम करें तो आपको फ़ायदा ही होगा। अपनी सभी क्षमताओं का पूरा प्रयोग करें। इससे आप अपने काम का मज़ा तो ले ही सकेंगे, आपका कार्य प्रदर्शन भी बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही आपको नया तकनीकी ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश भी जारी रखनी चाहिए।
31 दिसंबर राशि तुला फाइनेंस।
आज आप कुछ आश्चर्यजनक आर्थिक लाभ की अपेक्षा कर सकते हैं, जो आपके हित में हो सकता है। आज आप ऐसी पैतृक संपत्ति प्राप्त कर सकते हैं, जिसकी आपने कभी अपेक्षा भी नहीं की होगी, जो आपको अप्रत्याशित लाभ दे सकती है। या हो सकता है कि आपको कोई सरकारी सहायता मिले। इस अप्रत्याशित लाभ का आनंद उठाएँ।
31 दिसंबर राशि तुला हेल्थ।
आज आप ध्यान की कला सीखना चाहेंगे और कम से कम श्वास और शांत होने की क्रियाएँ करने पर ध्यान देंगे। इससे आपके मस्तिष्क को शांति मिलेगी। आज आप केंद्रित होकर व्यायाम करें, तभी आपका मूड और ऊर्जा शक्ति बढ़ेगी।
31 दिसंबर राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आपका दिल किसी सामाजिक कार्य के लिए दान करने को होगा। अपने दिल की बात सुने और किसी सामाजिक संस्था की मदद करें। इस पुण्य के काम से जितनी खुशी लेने वालों को होगी, उतनी ही खुशी आपको भी होगी।
31 दिसंबर राशि वृश्चिक रोमांस।
अगर आप अकेले हैं और किसी के साथ आपका प्रेम संबंध चल रहा है तो आपने महसूस किया होगा कि आप पार्टनर के साथ झगड़े और गलतफहमी के शिकार होते रहे हैं। इसके कारण आप दोनों के रिश्ते और ऊर्जा पर बुरा असर पड़ा। आपका आने वाला समय शांति और सौहार्दपूर्ण है।
31 दिसंबर राशि वृश्चिक करियर।
अपने नजदीकी लोगों से बेकार की बहस में ना पड़ें। इस समय छोटे मोटे झगड़ों की आशंका है। जो भी बोले, सोच समझकर ही बोलें। अपने शब्दों का चुनाव सोच समझकर ही करें। कूटनीति से पेश आएँ, इससे आप अनचाहे तनाव से बच सकते हैं।
31 दिसंबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
अपने आर्थिक हालात से निपटने के लिए आपको आज किसी आर्थिक सलाहकार की ज़रूरत पड़ेगी। सोच समझकर अपने सलाहकार का चुनाव करें। आपको उसकी सलाह से अच्छी दिशा मिलेगी। गाड़ी पटरी पर आ जाएगी।
31 दिसंबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप स्वास्थ्य को लेकर खुशनुमा स्थिति में रहेंगे। आज आप अपना दिमाग सकारात्मक भावनाओं जैसे प्यार, आशा और विश्वास की तरफ़ लगाएँ। इससे आपको लाभ मिलेगा। आप अपनी ओर से किसी भी कार्य को अच्छे तरीके से करें ताकि आपका स्वास्थ्य और दिमाग ठीक रहे।
31 दिसंबर राशि धनु ओवरव्यू।
आज आप अपनी बुरी आदतों को छोड़कर अच्छी आदतों को अपनाना चाहेंगे। आज आप अपने रिश्तों पर भी एक नज़र डालेंगे और उन्हें और अच्छा बनाने की सोचेंगे। आज का दिन आत्मविश्लेषण का दिन है। आज के दिन का उपयोग अपने आप को और अच्छी तरह जानने में लगाएँ और अपने आप को सफलता के लिए तैयार रखें।
31 दिसंबर राशि धनु रोमांस।
आप अपने संबंध में नयापन लाने का प्रयास करेंगे। ये आपके संबंध में नया उत्साह व स्फूर्ति भर देगा। अपने साथी के लिए आपके मन में जो प्रेम है, उसे दिखाने के नए व अलग तरीके से लाभ होगा।
31 दिसंबर राशि धनु करियर।
व्यवसाय में चलने वाले कठिन दौर के चलते आप भागीदारी के विकल्प की बात मन में ला सकते हैं। आप इस समय भ्रम की स्थिति में भी हो सकते हैं, जहां आप ये सोचेंगे कि भागीदार के साथ आगे जाना सही होगा या नहीं। आप घरेलू भागीदार के साथ मिलकर इस व्यवसाय को धन प्राप्ति के योग्य बना सकते हैं।
31 दिसंबर राशि धनु फाइनेंस।
आज आपको आर्थिक नुकसान के संकेत हैं, इसलिए पैसे रुपए को लेकर आज थोड़ा सावधान रहें। सिर्फ़ सुरक्षित निवेश का ही रास्ता चुनें या फिर सही समय आने का इंतज़ार करें। उन्हीं चीज़ों की खरीदारी करें जो बेहद ज़रूरी हों। अगर विलासिता का कोई सामान खरीदते हैं तो शायद नुकसान उठाना पड़े। आज मुट्ठी बाँध कर ही चलें।
31 दिसंबर राशि धनु हेल्थ।
आज आप कुछ स्वास्थ्य के मंत्र सीखना चाहते हैं ताकि आप खुद को स्वस्थ रख सकें। यह निश्चय कर लें कि आप रोज़ाना कुछ समय अपने तनाव को कम करने में लगाएँ, परंतु ध्यान रखें कि ये समय आपकी परंतु ध्यान रखें कि यह समय आप पूरी एकाग्रता से ही दें। इस समय के दौरान आप अपने विचारों को इधर-उधर भटकने न दें। इन सभी क्रियाओं से आप अपने दिमाग को हल्का और अपनी ऊर्जा को उच्च स्तर पर महसूस करेंगे।
31 दिसंबर राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप आईने के सामने अपना बहुत सा वक्त गुजारेंगे, क्योंकि आप किसी सामाजिक समारोह में बहुत अच्छा दिखना चाहते हैं। आज आप शायद कुछ चिंतित सा महसूस करें, क्योंकि आज आप सबको अपनी खूबसूरती से प्रभावित करना चाहते हैं। आज आप चाहे जो मर्ज़ी करें, लेकिन कल से अपनी ज़िंदगी के महत्वपूर्ण मुद्दों पर ध्यान देना शुरू कर दें।
31 दिसंबर राशि मकर रोमांस।
आज आप अपने साथी के साथ ज़िंदगी का भरपूर आनंद लेंगे। भावनाओं में बहकर अपने रिश्तों को रोमांस से भरपूर कर लेंगे। सकारात्मक सोच कायम रखते हुए अपने साथी को भरपूर प्यार दें।
31 दिसंबर राशि मकर करियर।
आज कुछ परेशानियों की वजह से आपका काम कुछ धीरे ही चल रहा है। इस समय का लाभ उठाकर आप इस बात पर विचार कर सकते हैं कि आप अपने काम से क्या चाहते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके काम का प्रतिफल आपके अनुसार नहीं है तो आपको इस पर एक बार फिर से विचार करना चाहिए।
31 दिसंबर राशि मकर फाइनेंस।
आज आप ये सोचेंगे कि आप अपना पैसा ऐसी जगह क्यों लगाएँ जिसे आप देख भी ना पाएँ। आप ये सोचेंगे कि पैसा ऐसी जगह लगाएँ जिसका तुरंत फ़ायदा आपको या आपके परिवार को मिले। शायद आप घर की साज सज्जा पर खर्च करें या पूरे परिवार के अच्छे खान पान पर खर्च करना पसंद करें। आपके परिवार वाले इसका लुत्फ उठाएँगे।
31 दिसंबर राशि मकर हेल्थ।
ज्यादा वजन की परेशानी से आपको स्वास्थ्य संबंधी अन्य परेशानियां हो सकती हैं। आप जल्द ही वजन घटाएं ताकि भविष्य की परेशानियों को टाल सकें। आप कुछ शारीरिक क्रियाएं करें। मोटापा आपके मूड और आत्मविश्वास दोनों में कमी लाता है।
31 दिसंबर राशि कुंभ ओवरव्यू।
जहां तक कीमती सामान की बात है तो आपको सतर्क रहना होगा, क्योंकि आज कुछ कीमती वस्तु खोने के संकेत हैं। अच्छा होगा कि आप अपना मानसिक संतुलन बनाए रखें और अपने सामान को सुरक्षित रखें।
31 दिसंबर राशि कुंभ रोमांस।
यदि आपके व आपके साथी के बीच मनमुटाव था तो अब वह खत्म हो जाएगा व दोबारा से प्रेम विकसित होगा। अपने साथी को अपने दिल की बात खुलकर बताएं, जिससे तनाव कम होगा व संबंधों में प्यार की गर्मी लौटेगी।
31 दिसंबर राशि कुंभ करियर।
यदि आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो आपको किसी ऐसे नियोक्ता से प्रस्ताव मिलने की संभावना है जो अनेक प्रकार के कार्यों में संलग्न है। आपका अवसाद समाप्त होगा और इनमें से आपको सही विकल्प को सोच समझकर चुनना चाहिए। आपको अपने काम में वापस आकर अच्छा लगेगा।
31 दिसंबर राशि कुंभ फाइनेंस।
आज का दिन आप पूरी मौज मस्ती में गुजारना चाहेंगे। आपके खर्चे किसी महंगे रेस्तरां में भोजन से लेकर कपड़े, गहने आदि तक में होंगे। आज थोड़ा खर्चा करते हुए आनंद मनाना सही है, लेकिन इसमें भी संतुलन तो चाहिए। अपने बटुए और मनोरंजन के बीच सामंजस्य बनाकर रखें।
31 दिसंबर राशि कुंभ हेल्थ।
आज आप पाएंगे कि पुरानी चोटों और दर्द को ठीक करने के लिए आप तरह तरह के इलाज अपनाएंगे। आप सोचते हैं कि ये इलाज आपके लिए फायदेमंद होंगे, मगर इनका परिणाम वैसा नहीं होगा जैसा आपने सोचा था। सभी तरह के इलाज की छानबीन कीजिए, मगर ध्यान रहे, सबसे पहले आप किसी पेशेवर की सलाह लें।
31 दिसंबर राशि मीन ओवरव्यू।
छोटी छोटी बातों पर आज आपकी अपने परिजनों से अनबन हो सकती है। आज आप अपने आप को शायद अकेला सा महसूस करें। आज आप महसूस करेंगे कि आपकी रुचियां आपके परिजनों की रुचियों से बिल्कुल अलग हैं। आपके घर के बड़े बुजुर्गों को आपकी पसंद कुछ अटपटी सी लगे, लेकिन आज का दिन धैर्य रखने का है और चाहे कुछ भी हो, आपको इस बात को सराहना चाहिए कि आपके परिवारजन इतनी भिन्नता के बावजूद एक दूसरे को कितना प्यार करते हैं।
31 दिसंबर राशि मीन रोमांस।
आज अकेले लोगों को एक दूसरे से मिलने और मस्ती भरा समय बिताने का पूरा योग है। इस दिन को कहीं बाहर घूम फिर कर यादगार बनाएं। भले ही ये रिश्ता जीवन भर ना बन सके, पर नए दोस्त बनाने का अवसर खोने से क्या फायदा।
31 दिसंबर राशि मीन करियर।
आपने अपने लिए जो लक्ष्य निर्धारित किए हैं, आप उन्हें आसानी से प्राप्त कर पाएँगे। विद्यार्थी हालाँकि मौज मस्ती के मूड में हैं, लेकिन ये केंद्रित होकर पढ़ने का समय है। आज आपका ध्यान कुछ भटका रहेगा, लेकिन सफलता पाने के लिए आपको फ़िलहाल मेहनत करनी चाहिए। अगर इस समय आप मेहनत करेंगे तो भविष्य में आपको इसका लाभ ही मिलेगा।
31 दिसंबर राशि मीन फाइनेंस।
संभावना है कि किसी विदेशी से आपकी साझेदारी हो जाए या किसी विदेशी संस्था में आप निवेश करें। हालाँकि यह फ़ायदेमंद दिख रहा होगा, पर समझदारी इसी में है कि अभी थोड़ा इंतज़ार कर लें। यह काम अभी शुरू हुआ तो शायद यह उतना फ़ायदेमंद न साबित हो। सो इस काम को कुछ दिन के लिए टाल दें। आपको लगेगा कि आपने समझदारी का काम किया।
31 दिसंबर राशि मीन हेल्थ।
आज आप अपनी सेहत को लेकर परेशान नहीं रहेंगे, बल्कि अपने किसी करीबी के बीमार होने पर आप परेशानी में रहेंगे। आपके ऊपर तनाव ज़्यादा बढ़ जाएगा, इसलिए आपको ख्याल रखना होगा ताकि आपकी सेहत खराब ना हो।